manouthi कहानियों को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और मेरी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। एक गांव में एक किसान था। उसकी पत्नी एक बार बीमार पड़ी। दवा दारू की गई पर कोई फ़ायदा न रहा। इस पर किसान उस गांव के मंदिर में गया। भगवान के सामने प्रणाम करके manouthi की। अगर उसकी पत्नी की बीमारी दूर हो जाएगी तो वह अपनी एकमात्र गाय को बेच देगा। उससे जो रुपये मिलेंगे वे मंदिर की हुंडी में डाल देगा। इस manouthi के बाद किसान की पत्नी जल्दी स्वस्थ हो गई। किसान को अपनी manouthi चुकाना पड़ा। वह गाय के साथ एक बिल्ली को भी लेकर हाट में पहुंचा। वहाँ पर कोई गाय को खरीदने आया। उसने गाय का मोल भाव किया। किसान ने कहा, गाय का दाम एक रुपया है, पर बिल्ली को खरीदे बिना गाय खरीदी नहीं जा सकती। बिल्ली का दाम सौ रुपये है। गाय का दाम ही सौ रुपये से कम न हो सकता था, इसलिए ग्राहक ने एक सौ एक रुपया देकर बिल्ली और गाय को खरीद लिया। किसान ने मंदिर की हुंडी में गाय का दाम एक रुपया डाल दिया। बचे हुए सौ रुपये देकर एक और गाय खरीदी। फिर वह आराम से अपने दिन काटने लगा।